नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने चेहरे के दाग धब्बों को किस प्रकार हटा सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। लगभग हर भारतीय रसोई में लहसुन मौजूद होता है। लहसुन के लाभ किसी औषधि से कम नहीं है। हालांकि कुछ लोग इसकी तीखी महक की वजह से खाने में इसका इस्तेमाल करने से बचते हैं, जबकि लहसुन में मौजूद कई एंटीऑक्सीडेंट गुण मधुमेह, हृदय रोग, पेट के संक्रमण के साथ त्वचा संबंधित कई बीमारियों से आपको दूर रखता है। आयुर्वेद में तो त्वचा की रंगत निखारने के लिए लहसुन के हजारों उपयोग बताए गए हैं। लहसुन को अपने ब्यूटी रूटीन का हिस्सा बनाकर आप भी त्वचा और बालों से जुड़ी अपनी कई परेशानियों से छुटकारा पा सकते हैं। अब फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ lahsun ke fayde, जो कि आपके चेहरे के लिए कितने ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। त्वचा में खाज, खुजली, जलन और लाल रेशेज होना आदि कुछ ऐसी समस्याएं हैं जो लोगों को आए दिन परेशान करती है। अगर आप इन समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए दवा का उपयोग नहीं करना चाहती है तो लहसुन का उपयोग कर सकती है। त्वचा में जहाँ भी आपको ऐसी समस्या हो रही है वहाँ पर लहसुन की एक कली का पेस्ट बनाकर लगा ले। इसके अलावा लहसुन के पेस्ट को दूध या मलाई में मिलाकर लगाने से त्वचा की हर तरह की समस्या से छुटकारा मिलता है। अगर आपके चेहरे पर दाग धब्बा हो रहा है तो वो भी ख़त्म हो जाएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, बात करते हैं अगले फ़ायदे की, जो कि है पिंपल्स। पिंपल्स से छुटकारा पाने के लिए लहसुन का उपयोग बेहद ही कारगर है। इसके लिए आपको सफ़ेद सिरके में लहसुन का पेस्ट डालकर उसे अच्छी तरह से मिलाना है। अब इस पेस्ट को 10 मिनट तक चेहरे पर लगाना है। उसके बाद में आपको चेहरे को धो लेना है। इसके अलावा एक कच्चे लहसुन की कली चबाएं और एक गिलास ठंडा पानी पी लें। ऐसा करने से आपको काफ़ी लाभ होगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, बात करते हैं अगले फ़ायदे की। लहसुन का उपाय आपको एंटी एजिंग और झुर्रियों से बचाए रखने में भी मदद करता है। लहसुन में भारी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं जो झुर्रियों से लड़ने में काफ़ी मदद करते हैं। इससे बचने के लिए सुबह खाली पेट गुनगुने पानी के साथ लहसुन की एक कच्ची कली नियमित रूप से खाकर भी बढ़ती उम्र को जमा रखा जा सकता है। इसके अलावा लहसुन के पेस्ट को किसी भी फल के रस या गुलाब जल में मिलाकर त्वचा पर लगाने से भी झुर्रियाँ दूर हो जाती है। इसके अलावा आप अगर लहसुन के पेस्ट को किसी भी फल के रस या गुलाब जल में मिलाकर अगर आप चेहरे पर लगाएंगे तो इससे आपकी झुर्रियाँ भी दूर हो जाएगी। आपने देखा होगा कि कई बार लड़के भी ऐसी परेशानियों से परेशान रहते हैं कि उनके चेहरे पर कील मुहासे हो जाते हैं, वो भी चाहें तो लहसुन का इस्तेमाल कर सकते हैं। लड़कियां ही नहीं, लड़के भी कई बार ब्लैक हेड्स और वाइट हेड्स की समस्या से परेशान रहते हैं। इस समस्या से निजात पाने के लिए आप हफ्ते में दो बार अपने स्क्रब में लहसुन का पेस्ट या फिर उसका रस मिलाकर स्क्रब करेंगी तो आपकी यह परेशानियां दूर हो जाएगी। इसके अलावा संतरे के छिलके में पाउडर में लहसुन का पेस्ट मिलाकर लगाने से भी ब्लैक हेड्स और वाइट हेड्स दूर हो जाते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ आखिरी उपाय, जो कि है बालों के लिए। त्वचा के बाद अगर बात बालों की करें तो उनका समय से पहले सफ़ेद होना आजकल हर दूसरे व्यक्ति को सबसे बड़ी समस्या बन चुकी है। इससे बचने के लिए लहसुन के पेस्ट को जैतून के तेल में मिलाकर गर्म कर लें और जब तक धुआं न निकले गैस बंद न करें। अब इस पेस्ट को ठंडा कर लें, अपने बालों की जड़ों में लगाएं। सफ़ेद बालों की समस्या से आपको निजात मिलेगा। इससे सफ़ेद बाल आना बिल्कुल बंद हो जाएंगे। तो देखा फ्रेंड्स आपने, यह थे lahsun ke fayde जो कि आपके चेहरे और आपके बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you friends, मिलते हैं अब अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।